अंधविश्वास कभी कभी लोगों को कितना महंगा पड़ता है वो सोच भी नहीं सकते। अंधविश्वास के चक्कर में कई बार तो लोग अपनी जान भी गंवा देते हैं। न्यूज़ के माध्यम से, टीवी चैनल के माध्यम से कई प्रकार से लोग अंधविश्वास के केस देखते भी हैं और उन्हें सजग रहने के लिए भी कहा जाता है, लेकिन फिर भी उनका अंधविश्वास खत्म होने का नाम नहीं लेता और वो इसका बड़ा खामियाजा भुगतते हैं। हाल ही में ऐसा ही एक मामला सामने आया है Ratlam से, जहाँ पर अंधविश्वास में फंसकर लोग अपने आप को कोरोना वायरस के खतरे में डाल चुके हैं, वो भी खुद अपने हाथों से। Ratlam से एक खबर आई है जहां पर नयापुरा इलाके में असलम नाम का बाबा लोगों का हाथ चूमकर इलाज करता था और कोरोना वायरस भगा देने की बात करता था। कोरोना के लक्षण दिखने पर लोग अंधविश्वास में आकर बाबा के पास इलाज करवाने जाते थे। असलम बाबा खुद कोरोना पॉजिटिव था, लेकिन वो फिर भी लोगों से संपर्क में आता रहा और अंधविश्वास के चलते लोग इससे अपना इलाज करवाने के लिए जाते रहे। बाबा की तो 4 जून को मौत हो गई, लेकिन अब बाबा के संपर्क में जितने भी लोग आए हैं उनमें से ज़्यादातर लोगों की रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव आ रही है। रिपोर्ट के मुताबिक बाबा के संपर्क में आए 19 लोग अभी तक कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। वहीं एहतियात के तौर पर 29 बाबाओं को क्वारंटाइन भी किया गया है। अब तक जो जानकारी सामने आई है इसके मुताबिक प्रशासन द्वारा अलर्ट किए जाने के बावजूद भी कि सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखना है, एक दूसरे को छूना नहीं है, मास्क लगाना है, इसके बाद भी ये अंधविश्वास की हाथ चूमकर और तंत्र मंत्र के जरिए कोरोना ठीक हो सकता है और ऐसे बाबा की बातों में आकर लोग इसके पास इलाज करवाने के लिए जा रहे थे। उसका नतीजा ये हुआ कि बाबा की तो मौत हो गई, लेकिन उसके संपर्क में आए लोग लगातार कोरोना पॉजिटिव आ रहे हैं। देश के साथ साथ Madhya Pradesh में भी कोरोना वायरस लगातार बढ़ता जा रहा है, जो कि एक चिंता का विषय है। उनमें इस तरह की महामारी से और उस टाइम में इस तरह की महामारी से लड़ने के लिए लोगों का एक dhongi baba पर अंधविश्वास कर लेना समझ से परे है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.